और शुलेब सीधा रूख करते हैं हम आधी पार्टी के सांसाद राखर चौट धाइस स्वाक्ता दिल्ली सर्विसेंस मिल पर बोल रहे हैं राज्जी सभा में राजनेतिक धोका ये कहानी है सर उननिस सौ सतत्तर से लेकर दोजार पंद्रा की चालिस लगबग 40 साल का लंबा संघर्श भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली में पूनराज्य का दरज़ा स्थापित करने के लिए किया 1977 में जब थर्ड मेटरोपॉलिटन काउंसल दिल्ली में था उसमें जनता पार्टी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिली को पूनराजे का दर्जा बनाएं लगातार पूनराजे की दर्जे की मांग करते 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 ये 1989 का लोग सभा का मैनिफेस्टो में BJP का लाए हु 1989 के मैनिफेस्टो में पेज नमर 361 पे, पॉन्ट नमर 10 पे ये खहते हैं स्टेट हूट टू यूटी और देली यानि की 1989 से लेकर लगाता है ये लोग दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा दिलाने की मांग करते रहे करते रहे करते रहे यहां तक की जब 1991 में कॉंगरेस की सरकार ने दिल्ली में विधान सवा का गठन किया उससे भी नापरियाप्त मांते हुए लाल कृष्ण अडवानी जी मदल लाल खुराना जी सबने बयान दर्ज कराए कि ये भी दिल्ली के साथ नयाई नहीं है दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा मिलना चाहिए और हम इसके लिए आंदोलन चलाएंगे और लगातार इन लोगों ने संघर्ष किया आंदोलन किया सर 1998-1999 में फिर अपने मैनिफेस्टों में बीजेपी ने ये 1999 का मैनिफेस्टों है ये जारी करकर कहा कि हम दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा द या दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा दिलाने के लिए और अंतता वो दिन आया जिस दिन वाजपाई सरकार और वाजपाई सरकार के उप्रधान मंतरी आदर्निय लाल कृष्ण अडवानी जी इस सदन के भीतर एक बिल लाए the constitutional amendment bill 2003 जो दिल्ली को पूर्ण राजिका द आजपाई दिलाएगी या भी बात खतम नहीं होती सर इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में बीजीपी ने कहा हम पूर्ण राजिका दर्जा देंगे इनकी जून 2013 में national executive की meeting हुई उसमें मता पास करकर कहा हम दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा देंगे यहां तक कि इनके सांसद इनके सांसद डॉक्टर हर्चवर्दन ने बयान दिया कि जब अधर्निय नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे हम दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा देंगे यह इन समने सर लगातार बाते कहीं और दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्ज बाजपाई जी का, मदनलाल खुराना जी का, सुश्मा सुराज जी का, अरूम जेटली जी का, सबका अपमान करने का, और उनके 40 साल के संधर्ष को, मिट्टी में मिलाने का काम करता है, सर। बनिये, और दिल्ली को पूर्ण राजपाई का, आज आपके पास एहतिहासिक मौका है, दिल्ली को पूर्ण राजपाई का दरजपाई जी का, इस बिल को लाने का, यह बिल क्यों लाया गया है, पिछले 25 साल में, दिल्ली में 6 बार विधान सभा के चुनाव हो, छे के छे चुनाव भारती जनता पार्टी बुरी तरीके से हारी यहां तक कि 2015 और 2020 में आजार भारत के तिहास की सबसे बड़े जनादेश की सर्वार अर्विन केजरिवाल ने दिल्ली में बनाई क्योंकि यह पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और रहम आग्मी पार्टी के आने के बाद यह जानते हैं कि अगले 25 साल भी यह लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे तो सरकार को नश्च करने का काम कर दो चाह ना रहेगी सरकार और ना रहेगा चुनावों का महत्व ना रहेगी ना रहेगा बास ना बजेगी बासुरी लेकिन मैं आज इस मन से भाचपा से अनुरोथ करूँगा कि कम से कम लाल कृष्ण अडवानी जी को नयाई दीजे कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए दिल्ली को पूर्ण रज्जिका दरजा दीजे सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिल एक संविधानिक पाप है सर पहली चीज ये अब्यूज ओफ ओडिनेस मेकिंग पावर्ज है आर्टिकल 123 जो संविधान का देता संविधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का एक ये रॉय वर्सिस यूनियोन ओफ इंडिया एक बड़ा मकपून लैंडमार्ग जज्ज्मन्ट है जिसने कहा कि ओडिनेंस सिर्फ आपात कालीन और विशम परिस्थित्यों में लाई जाएंगे ऐसी कौन सी आपात कालीन और विशम परिस्थित्यों आ गई कि आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आठ दिन के बीतर बदलना पड़ गया दूसरा दूसरा सर दूसरा सर देखिये सर सर दूसरा सुप्रीम कोर्ट की दूसरा बिंदू ये सुप्रीम कोर्ट का अखमान है Supreme Court के फैसले को 8 दिन के भीतर 5 जज़ों के सम्विधानि फीट के सरसम्मती के फैसले को बदल के आज भारती जंता पार्टी ने एक मेसेज दिया है कि हम Supreme Court को भी चैलेंज करते हैं Supreme Court के फैसले को भी नहीं माँगते आपको जो order जारी करना है करो हम चंद दिनों के अंडर ओर्डिनेस लाकर उस कैसले को बदर दे दे हब चैलिज़ दे मैजिस्टी और दी हॉनरिबल सुप्रीम कोट सर और मैं आपको एक कहना चाहता हूं कि आज कल जो ओर्डिनेस लाने की जो एक फेटिश इस सरकार ने देखी चाहे वो लैंड एक्विजिशन बिल हो चाहे वो फार्म बिल हो चाहे एडी के डिरेक्टर का एक्स्टेंशन हो जो ये सारी चीज़े ओर्डिनेस के माध्यम से इनों ने करी थी इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था